हेलो एवरीबॉडी, सभी साथियों को राम राम, नमस्ते, हाय हेलो, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे और आप अपने परिवार के साथ सेफ होंगे। दोस्तों फाइनली जो आपका इंतज़ार है वो ख़त्म हो गया है। जो 16 अप्रैल को CET का पूरे हरियाणा में टेस्ट हुआ था, टेस्ट नंबर 2, उसका रिजल्ट आ गया है। दोस्तों कौन Topper रहा है, यदि आप जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और यदि आप आगे भी टेस्ट देना चाहते हैं या आपने अभी तक टेस्ट नहीं दिया है और आप अपनी तैयारी को परखना चाहते हैं पूरे हरियाणा लेवल पे, तो आप टेस्ट नंबर 3 के रजिस्ट्रेशन कल से स्टार्ट हो जाएंगे। आप रजिस्ट्रेशन कर पाओगे कल से, तो आप भी इसका जो रजिस्ट्रेशन है वो कर सकते हैं। और आप भी अपने नज़दीकी संस्थान में जाके ये जो टेस्ट है पूरे हरियाणा में जो होता है इसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ठीक है, अब दोस्तों इस टेस्ट के पीछे कौन-कौन लोग काम कर रहे हैं, कौन-कौन इसके पीछे, क्योंकि चेहरे सिर्फ मैं ही दिख रहा हूं आपको कि भाई कैमरे के सामने मैं ही आपको सारी चीज़ें अपडेट कर रहा हूं, लेकिन अ, अकेले आदमी के बस की बात नहीं है। हमारी एक छोटी सी टीम है, वो पूरी टीम मिलके इसके लिए सात के सात दिन मेहनत करती है, तब जाके आपके सामने वो रिजल्ट या आपके सामने जो पेपर है वो पहुंच पाता है। ठीक है, तो इसमें हमारे विनीत भाई है जो कि, अ, भिवानी लोहारू से हैं, और करण सर हैं, गोविंद सर है, और जसबीर सर है, और रविकेश सर है। ठीक है, तो ये सारे साथी इसके अंदर हैं जो इसके पीछे लगातार मेहनत कर रहे हैं। ये सभी, अ, धन्यवाद, और मैं इनको धन्यवाद देना चाहूँगा कि ये लगातार मेरे साथ मेहनत कर रहे हैं, क्योंकि अभी हम इसको नो लॉस नो प्रॉफिट के लिए, अ, हम ये काम कर रहे हैं, क्योंकि अभी हमें रिजल्ट दिखाना है, उसके बाद में हमें इससे आगे जो कमाई है वो अपने आप हो जाएगी। आज के दिन दोस्तों इसके अंदर हम नो लॉस नो प्रॉफिट के ऊपर काम कर रहे हैं, आपको ये पता भी होगा, और इन जो जितने सेंटर मेरे साथ जुड़े हुए हैं इन सेंटरों को भी पता है, तभी ये हमारे साथ काम कर रहे हैं कि बच्चों की भलाई के लिए ये जो काम किया जा रहा है इस मुहिम में हमारे साथ खड़े हुए हैं। ठीक है, दूसरा इस बार का जो टेस्ट होने वाला है वो आपका, अ, 15 दिन के अंदर होगा। इस बार का जो टेस्ट होगा वो 15 दिन में होगा। उसका कारण है दोस्तों, कुछ अकेडमियों का सजेशन ये था कि हम जो वीकली टेस्ट करवाते थे, अकेडमी भी खुद का वीकली टेस्ट करवाती है, वो अपने सिलेबस का करवाते हैं, जितना सिलेबस हुआ है उसका, वो तो जो, अ, टेस्ट है वो रह जाता है उनका इस हमारे टेस्ट के चक्कर में। तो एक सप्ताह वो अकेडमी अपना टेस्ट लिया करेगी, जो जो अकेडमी अपने लेती है भाई, और फिर 15वें दिन अपना टेस्ट हुआ करेगा। ठीक है, ये पह-, इस टेस्ट में हम कर रहे हैं 15 दिन का। और दूसरा कुछ बच्चों के सजेशन भी आए थे कि ताऊ जी अब हम बिजी हैं और अभी हम टेस्ट नहीं दे सकते क्योंकि अभी भाई गेहूँ निकालनी है, तूड़ी गेड़नी है, ये सारे काम अपने चल रहे हैं, इसलिए बच्चे भी बिजी हैं। तो हमने ये निर्णय लिया है सभी की सहमति से कि इस बार वाला जो टेस्ट है वो पंद्रह दिन के अंदर लेंगे। और इस बार हमने जैसे पहले टेस्ट में इनविजिलेटर भेजे थे, हमारे हर सेंटर पे हमारा बंदा गया था, तो हमने उनको पैसे दिए थे वे हज़ार, पंद्रह सौ, पाँच सौ रुपये जो भी जिस जितनी दूरी के हिसाब से बंदा गया था। सेकंड टेस्ट जो हुआ था सोलह अप्रैल को, जिसका मैं आपको भी Topper भी बताने वाला हूँ, रिजल्ट भी बताने वाला हूँ, कितने हाईएस्ट नंबर आए हैं वो भी बताने वाला हूँ। इस बार हमने इनविजिलेटर नहीं भेजे और कुछ बच्चों की कंप्लेन आई कि ताऊ जी उस सेंटर में कुछ गड़बड़ी दिख रही थी, एक दो सेंटर का नाम सामने आया है, ठीक है। तो इस बार हम क्या, हमने क्या डिसीजन लिया है कि हम हर सेंटर में अपना इनविजिलेटर भेजेंगे भाई, चाहे हमारे कितने पैसे लग जाए। जब मैंने ठान ही लिया है कि हमें बच्चों के लिए काम करना है और साफ नीयत से काम करना है, कोई नहीं पैसे लग जाएंगे एक बार, ठीक है। तो हम इस बार हर सेंटर में इनविजिलेटर भेजा करेंगे भाई अब आगे से, ठीक है। दूसरा, कुछ सेंटर में दोस्तों बच्चे बहुत कम आ रहे हैं, या कि वो जैसे भाई मेवात साइड की साइड है, नूंह की साइड है, तो वहाँ पे क्या है दोस्तों, आठ सात रजिस्ट्रेशन हुए और वो एक अलग साइड का एरिया हो गया, तो वहाँ पे पहुँचना हमारा थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है क्योंकि अलग एरिया हो गया। और फिर भाई वहाँ पे यदि हम इनविजिलेटर भेजते हैं तो वो कहीं ना कहीं समय ज़्यादा लग जाता है उस पूरे प्रोसेस में। तो इस बार मैं ओपनली कह रहा हूँ कि भाई हम एग्ज़ाम वहाँ पे करा पाएंगे जहाँ पे तीस से ज़्यादा बच्चे रजिस्टर्ड होंगे, तीस से ज़्यादा बच्चे। और यदि किसी, जैसे आज जब मैं कल से रजिस्ट्रेशन ओपन हो जाएगी तो आपको पाँच सात दिन में अपडेट पता चल जाएगी कि उस सेंटर में कितने हो गए, उस सेंटर में कितने हो गए। यदि वहाँ पे तीस से कम बच्चे होंगे तो उन बच्चों को दूसरे सेंटरों पे जाने का मौका दिया जाएगा, वे मेरे पास कॉल करके अपना सेंटर है वो चेंज करवा सकते हैं, ठीक है। और अदरवाइज उनकी जो फीस है वो वापस रिफंड हो जाएगी, ठीक है। जो एक दो जगह भी इस बार सेंटर नहीं हुआ तो उन बच्चों की फ़ीस वापस हो जाएगी। और मैं अभी थोड़ा सा बिजी हूँ भाई, परिवार में शादी है, ठीक है, इसलिए मैं उनसे बात नहीं कर पाया। तो मैं शायद कल वापस अपने काम पे बैठ के उन बच्चों से बात करूंगा और उन बच्चों की मैं फ़ीस रिफंड कर दूंगा या उनको अगले टेस्ट में एडजस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो ये थी सारी बातें भाई। अब मैं बता देता हूं भाई कि इस बार Topper कौन आया है। आप ये जो रिजल्ट है KTDT app open करोगे ना तो वहाँ पे जो इमेज चलती रहती है, अपने आप स्लाइड करती रहती है, वहाँ पे एक इमेज में लिखा हुआ है कि CET offline test two result declare, ठीक है। तो उसके ऊपर क्लिक करना है, आपकी पीडीएफ आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगी। तो यहाँ पे जो Topper है भाई वो है 68 भाई, 68 नंबर है। और 68 नंबर भाई कितने बच्चों के है? एक, दो, तीन, तीन बच्चों के है भाई। यदि मैं रैंकिंग के हिसाब से करूं तो भाई अड़सठ नंबर वाले ही एक, दो, तीन नंबर पे आए हैं। और मैं बता देता हूं अड़सठ नंबर किस किस के हैं। एक तो रोल नंबर है जो आपका पहला रोल नंबर है वो है भाई आपका एक सौ तीन ग्यारह चौदह, ठीक है, ये Topper है, अड़सठ नंबर है इसके। दूसरा बच्चा भी अड़सठ है, उसका रोल नंबर है एक सौ छः ग्यारह उनतीस, ठीक है। तीसरा बच्चा है, इसके भी अड़सठ है, एक सौ चालीस ग्यारह अट्ठाईस, ठीक है। ये तीन रोल नंबर तो हो गए भाई, पहले नंबर पे लगा लो या इनको वन टू थ्री कर लो, इनके अड़सठ नंबर है भाई, ठीक है। इन सभी को बधाई मेरी तरफ से, ये Topper है भाई। अब भाई यदि हम नंबर के हिसाब से चलते हैं तो इससे अगला जो नंबर है वो सिक्सटी सेवन नंबर आए हैं, सड़सठ नंबर आए हैं, और इसका रोल नंबर है भाई, सॉरी जो मैंने तीसरा बताया था 140 वाला, वो रोल नंबर अलग है भाई, वो रोल नंबर है एक सौ इकतीस ग्यारह बारह, ठीक है। ये तीन Topper है। जो चौथा सड़सठ नंबर आए हैं वो है एक सौ चालीस ग्यारह अट्ठाईस, ठीक है। ये है आपका सड़सठ नंबर। उसके बाद में छियासठ नंबर पे है आपका एक सौ पाँच ग्यारह सोलह, ठीक है, एक सौ पाँच ग्यारह सोलह। तो ये है भाई Topper आपके, इन सभी को बधाई। बाकी जो भी लिस्ट में आए हैं इनको भी बधाई। और जो यहाँ पे दोस्तों, जो यहाँ पे इस टेस्ट में, पिछले टेस्ट में भी यदि आपने 60 प्लस का स्कोर किया था, इस टेस्ट में भी यदि आप 60 प्लस का स्कोर कर रहे हैं तो आप लिख के ले लीजिए भाई कि आप CET एग्जाम में भी Topper होने के पूरे पूरे चांसेस हैं आपके, पूरे पूरे चांसेस आपके Topper होने के, यदि इन टेस्टों में आप 60 प्लस नंबर ले रहे हो तो, ठीक है। तो ये थी भाई पूरी अपडेट आप सभी के लिए। रिजल्ट टेलीग्राम पे भी डाल दूंगा मैं पीडीएफ, और KTDT online education app पे जो इमेज चलती रहती है, इमेज स्लाइड होती रहती है, वहां पे भी आपको क्लिक करके पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। और मैंने इस बार जो पेपर है अपना, जो टेस्ट है, टेस्ट नंबर थ्री है, वो पंद्रह दिन में होगा। उसका रीजन क्या है वो मैंने आपको बता दिया है। हमारी टीम में कौन कौन है, क्योंकि दोस्तों सिर्फ कैमरे मैं आपको दिखाई दे रहा हूं, लेकिन इसके पीछे दोस्तों बहुत जो साथी हैं वो मेहनत कर रहे हैं, और हमें अभी भी ज़रूरत है इस टीम को और बड़ा करने की, ठीक है। वो हम धीरे धीरे जो अच्छे अच्छे लोग मिलते रहेंगे, हम अपनी टीम का हिस्सा उन्हें बनाते रहेंगे, ठीक है। तो जो भी Topper है उनको बधाई, जिन्होंने एग्जाम दिया। आप कम से कम अपने घर से बाहर निकल रहे हो, आप इस कड़ी धूप में अपने आप को तपा रहे हो। और दोस्तों जो अपने आप को इस समय में तपा रहा है ना, उसकी कीमत यदि आज पचास रुपए है और जब वो तप जाएगा यानी आप दो चार टेस्ट दे दोगे धूप में आ आके, अपने घर से बाहर निकल निकल के, तो दोस्तों आपकी वैल्यू सौ गुणा, दो सौ गुणा, तीन सौ गुणा हो जाएगी। आपने देखा होगा एक मक्का जो होती है, एक जो मक्का होती है, जब उसको काची को हम मार्केट से, सब्जी मंडी से लेके आते हैं तो वो हमें एक मक्का दो चार रुपए मिल जाती है। लेकिन जब उसको तपा दिया जाता है आग के ऊपर, जब उसको तपा दिया जाता है तो वही चीज़ हमें मक्का हमें दस रुपये में, पंद्रह रुपये में मिलती है। तो ये फर्क है भाई। तो आपको तपना पड़ेगा और संघर्ष करना पड़ेगा। बार बार आप प्रैक्टिस करोगे उतने ही ज़्यादा रिजल्ट, जो अच्छे रिजल्ट है आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो रिजल्ट चेक कर लीजिएगा। अगले टेस्ट के रजिस्ट्रेशन कल से स्टार्ट हो जाएंगे। बाकी जो रिजल्ट की पीडीएफ है उसमें पलवल या एक दो जगह और है, उनका रिजल्ट अभी अपडेट नहीं है। उनके रिजल्ट की पीडीएफ डायरेक्ट टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगी, क्योंकि उनके हमने मैनुअल चेक किए थे एक दो जगह के, तो उनकी पीडीएफ हम टेलीग्राम पे शेयर करेंगे। ठीक है, टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।